इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस नए वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि आप व्हाट्सएप ग्रुप यदि आप अपने मोबाइल से क्रिएट किए हैं तो आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप को परमानेंटली डिलीट कैसे कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि आप व्हाट्सएप ग्रुप परमानेंटली कैसे डिलीट कर सकते हो। उससे पहले यदि आप हमारे यूट्यूब के चैनल पर तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को इस ग्रुप वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब मैं यहाँ पे अपने ग्रुप पे क्लिक किया। बहुत सारे लोग गलती क्या करते हैं, वो लोग क्या करते हैं, इस थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और जैसे ही थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे मोर वाला ऑप्शन आता है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद वो लोग एग्जिट ग्रुप पर क्लिक करके ग्रुप से एग्जिट हो जाते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ, एग्जिट ग्रुप का मतलब होता है कि आप बाहर निकल रहे हो ग्रुप से, ना कि आपका ग्रुप जो है डिलीट हो रहा है। यहाँ पे यदि आप एग्जिट ग्रुप करते हो तो ओनली आप, केवल आप यहाँ से ग्रुप से बाहर होगे, ग्रुप के जितने भी मेंबर है वो लोग ग्रुप में यहाँ पर रहेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप सभी को यहाँ पे ऊपर के साइड लोगो दिख रहा होगा, ठीक है, यहाँ पे आप सभी को क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे क्लिक कर देने के बाद हमारे ग्रुप में कितने मेंबर है वो हमें सबसे पहले चेक करना होता है। यहाँ पे लिखा है टेन मेंबर, तो यहाँ पे टेन मेंबर है, ठीक है। अब यहाँ पे हमें नीचे के साइड आ जाना है। नीचे के साइड आने के बाद आप सबको यहाँ पर ऐड मेंबर के नीचे इनवाइट बी आई ए लिंक यहाँ पे शो कर दिया जाएगा। तो आप सभी को यहाँ पे इनवाइट वी आई ए लिंक पे क्लिक करना है, ठीक है। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। अब जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे लास्ट वाले ऑप्शन में आएगा रीसेट लिंक। तो दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं, ये हमें इसलिए करना ज़रूरी है क्योंकि ऑलरेडी हमने ग्रुप का लिंक किसी और के पास पहले से ही हम लोग सेंड किए रहते हैं, तो हमें जो है पुराना लिंक को हमें रीसेट करना होता है ताकि डिलीट करने के बाद कोई भी उस लिंक पर क्लिक करे तो ग्रुप में ज्वाइन ना हो, क्योंकि ग्रुप जो है डिलीट हो चुका होगा, ठीक है। अब हम यहाँ पे रीसेट लिंक पे क्लिक करेंगे। अब रीसेट लिंक पे क्लिक करेंगे तो इसको आप पढ़ना चाहे तो आप पढ़ सकते हैं और यहाँ से रीसेट लिंक पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे मैं रीसेट लिंक कर दिया। अब जैसे मैं यहाँ पे रीसेट लिंक पे क्लिक किया तो ऑटोमेटिकली मेरा जो ग्रुप का लिंक था वो चेंज हो चुका है, मतलब कि पुराना वाला लिंक वो डिलीट हो गया और हमारा नया लिंक क्रिएट हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ से हमें बैक जाना है। अब बैक जाने के बाद दूसरा सबसे मेन काम क्या होता है, हमें यहाँ पे चेक करना है कि हम अपने ग्रुप में किस किस को एडमिन बना के रखे हैं। देखिए मैं अपने ग्रुप में इनको एडमिन बनाया हूँ, फिर इनको एडमिन बनाया हूँ। तो आप सबको जो है ग्रुप एडमिन का अथॉरिटी जिसके पास आपने दिया है उसको आपको रिमूव करना होगा, मतलब कि एडमिन का अथॉरिटी आपको वापस लेना होगा। यदि आप ऐसा नहीं करते हो, ऐसे ही आप ग्रुप को डिलीट करोगे तो ग्रुप एडमिन के हाथों में ग्रुप का सारा अथॉरिटी चला जाएगा। जो भी मतलब करना होएगा वो ग्रुप एडमिन के हाथों में ही रहता है। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ।
अब क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखा है डिसमिस एज एडमिन। चलिए यहाँ पे मैं क्लिक करके यहाँ पे रिमूव कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे लिखा है यहाँ पर, ठीक है, मैं यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद लिखा है डिसमिस एज एडमिन। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। अब जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, देखिए हमारा जितना भी एडमिन था वो यहाँ से रिमूव हो चुका है। अब तीसरा काम हमें क्या करना होता है, इसमें जितने भी बंदे हैं, मतलब कि जितने भी ऑल मेंबर हैं, उन मेंबर को हमें एक एक करके यहाँ से रिमूव करना है। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर दूँ, मैं यहाँ पे पहले वाले पे क्लिक करता हूँ। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखा है रिमूव अखिलेश, ठीक है। यहाँ पे देखिए यहाँ लिखा है रिमूव अखिलेश, यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ से रिमूव कर दिया जाएगा। अब यहाँ पे क्लिक करूँगा रिमूव आशीष, रिमूव कर दिया जाएगा। ऐसे करके जितने भी आपके ग्रुप में मेंबर हैं उन सबको आपको रिमूव करना है। यदि आप रिमूव नहीं करते हो तो आपका ये ग्रुप जो है परमानेंटली डिलीट नहीं होगा, ठीक है। आप एग्जिट कर सकते हो, एग्जिट का मतलब ओनली आप बाहर निकल सकते हो, डिलीट नहीं कर सकते। चलिए मैं यहाँ से फटाफट से सबको रिमूव कर देता हूँ। अब जैसे मैं यहाँ पे रिमूव कर लिया, ठीक है, जैसे देखिए मेरे ग्रुप के जितने भी मेंबर थे यहाँ पे देखिए ओनली वन मेंबर जो मैंने ग्रुप क्रिएट किया हूँ, मैं किया हूँ तो मैं ही ओनली मैं यहाँ पे बचा हुआ हूँ और बाकी सबको मैंने रिमूव कर दिया है। अब चलिए मैं बैक आता हूँ, ठीक है। बैक आने के बाद फिर से मैं लोगो पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैं इस पर क्लिक करूँगा। अब क्लिक करने के बाद अब चाहो तो मैं इस ग्रुप को डिलीट कर सकता हूँ। अब कैसे करना है चलिए मैं बताता हूँ। अब यहाँ लिखा है एग्जिट ग्रुप, चलिए मैं यहाँ पे एग्जिट ग्रुप पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। ध्यान से देखिएगा ये सबसे मेन पॉइंट होता है, ठीक है। अब यहाँ पे लिखा है एग्जिट, चलिए मैं यहाँ पे एग्जिट पे क्लिक किया। अब जैसे मैं यहाँ पे एग्जिट ग्रुप पे क्लिक करूँगा दोस्तों तो यहाँ पे लास्ट में आ जाएगा डिलीट द ग्रुप, मतलब कि आप ग्रुप को डिलीट करना चाहते हैं, जी बिल्कुल। तो चलिए मैं यहाँ पे delete group पे क्लिक कर दिया और यहाँ पे वीडियो को डिलीट कर दिया। I hope ये छोटी जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।